हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study our life में। तो अभी जो हमारा platform के बुक से वॉल्यूम फोर टेस्ट सीरीज चल रहा है बिहार दरोगा के लिए, उसका आज हम टेस्ट सीरीज आठ करेंगे डिस्कशन और नाइन नंबर का pdf हमने अपलोड कर दिया है। आप लोग वहां जाके सेट मारे और अपना स्कोर हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा कि गीतात्मक कविता गीतात्मक कविता my mother at sixty six, my mother at sixty six किसने लिखी है? तो ये ये जो लिखी गई है कमला दास के द्वारा। किसके द्वारा? कमला दास के द्वारा लिखा गया है। कब? नाइनटी नाइन, नाइन्टी नाइन में, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में प्रकाशित हुई थी ये पुस्तक। कब? नाइनटी नाइन, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में। और यह पुस्तक किसकी है? कमला दास द्वारा रचित पुस्तक है, माय मदर एट सिक्सटी सिक्स। अगला है, कंप्यूटर के संदर्भ में किसी स्टोरेज डिवाइसेस से डेटा प्राप्त करने या किसी परिधीय इकाई से डेटा प्राप्त करने के लिए किया गया समय डैश के रूप में जाना जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, access time के रूप में जाना जाता है। कंप्यूटर के संदर्भ में किसी स्टोरेज डिवाइस से डेटा प्राप्त करने या किसी परिधीय इकाई से डेटा प्राप्त करने के लिए समय एक्सेस टाइम के रूप में जाना जाता है। और सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राज्य विवादों के समन्वय के लिए भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत एक अंतर्राज्य परिषद का गठन किया गया? तो इसका सही आंसर है कि अंतर्राज्य विवादों के समन्वयन के लिए भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, कितना? दो सौ तिरसठ के तहत एक अंतर्राज्य परिषद का गठन किया गया। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ नब्बे में सरकारिया आयोग की अनुशंसा पर राष्ट्रपति के आदेश पर की गई थी। कौन सा समिति? सरकारिया, ये भी याद रखेंगे, और राष्ट्रपति की अनुशंसा पर। चार नंबर क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बिरानवे में ब्राजील में आयोजित हुई United Nation Conference on Environment and Development को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो नाइनटीन नाइन्टी टू में जो ब्राजील में आयोजित हुई है United Nation Conference on Environment and Development, उसका अन्य नाम जो है वो उसे कहते हैं पृथ्वी शिखर सम्मेलन। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, पांच नंबर क्वेश्चन है, कृषि और आपदा निगरानी के लिए भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर द्वारा परिकल्पित और विकसित नैनो सैटेलाइट का नाम क्या है? तो नैनो सैटेलाइट जो, जो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर द्वारा परिकल्पित और नैनो सैटेलाइट है उसका नाम है जुगनू। क्या नाम है? जुगनू। जुगनू उपग्रह पृथ्वी का निकट अवरक्त क्षेत्र में प्रतिबिंबन करने के लिए स्वदेशी रूप से निर्मित कैमरा प्रणाली को सिद्ध करना और प्रतिबिंब संसाधन एल्गोरिथम की जांच करना इसका उद्देश्य है। उसके बाद है छठा नंबर क्वेश्चन कि गन्ने के पौधे, गन्ने की पौधे डैश को रासायनिक ऊर्जा में बदलने वाले प्रभावी परिवर्तकों में से एक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सूरज के प्रकाश। गन्ने के पौधे सूरज के प्रकाश को रासायनिक ऊर्जा में बदलने वाले प्रभारी परिवर्तक के रूप में से एक है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन में। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी वियना में है। कहाँ? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी वियना जो है वहाँ पे इसका मुख्यालय है अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का। अगला क्वेश्चन है, एक अलग संकाय के रूप में माइक्रो इकोनॉमिक्स के संस्थापक जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो माइक्रो इकोनॉमिक्स के संस्थापक के रूप में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, John Maynard Keynes को। जॉन मेनार्ड कीन्स को अलग संकाय के रूप में माइक्रो इकोनॉमिक्स के संस्थापक के जनक के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है नाइन नंबर, एक ऐसी प्रजाति जो अपने निवास स्थान पर लंबे समय तक खोजे जाने के बाद भी नहीं पाई जा सकती है तो उसे डैश प्रजाति के नाम से जाना जाता है। तो ऐसी प्रजाति जो अपने निवास स्थान पर लंबे समय तक खोजे जाने के बाद नहीं मिलती है उसे विलुप्त प्रजाति कहते हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है दस नंबर कि भारत रत्न पुरस्कार प्राप्तकर्ता, भारत रत्न पुरस्कार प्राप्तकर्ता और स्वतंत्रता पार्टी 1959 के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कौन थे इसके? ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर, सी राजगोपालचारी। ये जो थे भारत रत्न पुरस्कार प्राप्तकर्ता और स्वतंत्रता पार्टी के संस्थापक थे। और भारत रत्न की शुरुआत कब हुई थी? तो 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने की थी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 में महिला एकल प्रतियोगिता का खिताब किसने जीता? तो इसका सही आंसर है option number B, Sofia Kenin ने ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 में महिला एकल प्रतियोगिता का खिताब जीती है सोफिया केनन। बारह नंबर क्वेश्चन है, दुनिया के बाकी देशों के साथ किसी एक देश के लेन देन को बताने वाला खाते के समूह को डैश कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उसे भुगतान शेष कहते हैं। दुनिया की बाकी देशों के साथ किसी एक देश के लेन देन को साचे साक्षेप में बताने वाले खातों के समूह को क्या कहते हैं? भुगतान शेष कहते हैं, भुगतान शेष कहते हैं। अगला क्वेश्चन तेरह नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा एकल चिप आधारित उपकरण है जो अपने आप में एक पूर्ण प्रोसेसर है और अंकगणित और तार्किक संचालन करने में सक्षम है? तो इसका सही आंसर है option number A, micro processor. Micro processor एकल चिप आधारित उपकरण है जो अपने आप में एक पूर्ण प्रोसेसर और अंकगणित और तार्किक संचालन करने में सक्षम है। माइक्रो प्रोसेसर को सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट चिप के नाम से भी जाना जाता है, यानी सीपीयू के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर, उन्नीस सौ उनतीस की महामंदी इनमें से किस क्षेत्र में आई थी? तो उन्नीस सौ उनतीस में जो महामंदी आई थी वो आई थी उत्तरी अमेरिका में। उत्तरी अमेरिका में महामंदी आया था उन्नीस सौ उनतीस उनतीस में। और सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में शुरुआती आर्थिक मंदी आधुनिक विश्व के आर्थिक इतिहास में सर्वाधिक गंभीर उथल पुथल से गुजर रहा था। और जब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वस्तु और सेवाओं के उत्पादन में निरंतर गिरावट हो रही थी और सकल घरेलू उत्पाद कम से कम तीन महीने डाउन ग्रोथ में हो, तो इस स्थिति में विश्व आर्थिक मंदी इसे कहते हैं। अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, सहायक गठबंधन सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में डैश द्वारा तैयार एक गैर हस्तक्षेप नीति, सॉरी गैर हस्तक्षेप नीति थी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हस्तक्षेप, गैर हस्तक्षेप की नीति लॉर्ड वेलेजली का था। किसका? लॉर्ड वेलेजली का। और लॉर्ड वेलेजली सत्रह सौ अंठानवे में भारत का गवर्नर जनरल बनकर भारत में सहायक संधि का व्यापक प्रयोग वेलेजली द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि सोलह नंबर, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस में जेनेटिक इंजीनियरिंग शामिल है? तो जीन क्रांति में जेनेटिक इंजीनियरिंग शामिल है। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित, एक मिनट से छोटा करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ऑपरेटिंग सिस्टम को परिभाषित करता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यह उन प्रोग्राम का एक सेट है जो कंप्यूटर के काम करने के तरीकों को नियंत्रित करता है और अन्य प्रोग्राम्स को चलाता है। तो यह जो है विकल्प ऑपरेटिंग सिस्टम को परिभाषित करता है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। अठारह नंबर क्वेश्चन है, ब्रोंकाइटिस रोग का कारण क्या है? तो ब्रोंकाइटिस रोग का जो कारण है वो है धूम्रपान। धूम्रपान जो है ब्रोंकाइटिस रोग का कारण है और इससे श्वसन नलियां की एक सूजनकारी बीमारी जिसके कारण बहुत बुरी तरह से खांसी होती है। क्या होता है? बहुत ज़्यादा खांसी होता है।
ऑप्शन डी हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि कैंसर कोशिकाओं का दूरस्थ भागों में फैलना कहा जाता है। तो कैंसर कोशिकाओं का दूरस्थ भागों में फैलना को कहते हैं रोग विक्षेपण। क्या कहते हैं? रोग विक्षेपण। कैंसर कोशिकाओं का दूरस्थ भागों में फैलना क्या कहलाता है? रोग विक्षेपण। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। बीस नंबर क्वेश्चन है, मेसोथेलियोमा मुख्यतः विषाक्तता से होता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, आर्सेनिक से होता है। किससे होता है? मेसोथेलिया। तो यह जो है आर्सेनिक से होता है। और मेसोथेलिया एक दुर्लभ प्रकार का कैंसर है जो शरीर के अनेक आंतरिक अंगों को ढककर रखने वाली सुरक्षात्मक परत मेसोथेलियम से उत्पन्न होता है। ठीक है, तो ये एक प्रकार का कैंसर है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जल संक्रामक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये सी, एक, दो और चार, ये तीनों जो है सही है। टाइफाइड, हैजा, हेपेटाइटिस, ये तीनों रोग जो है वो जल संक्रामक रोग है। तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला है बाईस नंबर, इसे थोड़ा छोटा कर लेते हैं क्योंकि मिलान करना है यहाँ पे। सुमेलित कीजिए, वाहक दिया हुआ है, रोग का नाम दिया हुआ है। तो इसका सही आंसर जो हो, इसका पहले मिलान कर लेते हैं। तो सीसी मक्खी, सीसी मक्खी जो है वो निंद्रा रोग, सीसी मक्खी किससे संबंधित है? निंद्रा रोग से। एडिज मक्खी पीत ज्वर। जलीय जलीय घोंघा, जलीय जलीय घोंघा जो है ये हर्जिया है, हेर्जिया, पिल हेर्जिया। एक मिनट, तीन हो जाएगा। विल हेर्जिया जिसको बोलते हैं वही है विल हेर्जिया। सॉरी ऑप्शन में यहाँ पे पिल लिखा हुआ था इसलिए मिस्टेक से निकल गया। तो विल हेर्जिया और सेंड मक्खी जो है ये फोर काला जर से संबंधित है। किससे? काला जर से संबंधित है। तो इसका सही आंसर हो जाना चाहिए ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि फॉल ऑफ स्पैरो किसकी आत्मकथा है? The fall of sparrow किसकी आत्मकथा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Salim Aleem की आत्मकथा है the fall of a sparrow. अगला क्वेश्चन है फोर्टी ट्वेंटी फोर नंबर, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद मौलिक कर्तव्यों के बारे में बताता है? तो मौलिक कर्तव्यों के बारे में हमारा संविधान जो है इक्यावन का एक बताता है, इक्यावन का एक, ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। मौलिक कर्तव्य को बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर जोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, पेंटिंग माय मदर किसने बनाया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अवनी अवेंद्रनाथ टैगोर ने अवेंद्रनाथ टैगोर ने पेंटिंग माय मदर बनाया था। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और यह एक महान चित्रकार थे, साथ ही बंगाली बाल साहित्य के प्रख्यात लेखक भी थे। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? कोलकाता के जोरासंको में हुआ था। नंदलाल बोस एक प्रख्यात भारतीय चित्रकार थे। कौन? नंदलाल बोस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लद्दाख डैश के बीच स्थित है। तो लद्दाख जो है वो काराकोरम श्रृंखला और जास्कर पर्वत पर स्थित है। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। सत्ताईस नंबर, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान का कौन सा भाग पंचायती राज जोड़ा गया था? तो इसका सही आंसर है तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम ने संविधान के भाग नौ में पंचायती राज को जोड़ा था। कहाँ? ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। और 1992 में 1992 में संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची को शामिल किया गया था तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। 28 नंबर क्वेश्चन है, भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय डैश पर बाध्यकारी है। तो उच्चतम न्यायालय जो जारी कर देता है वो भारत के सभी आ, सभी न्यायालयों में जारी हो जाता है। इसका आंसर हो जाएगा डी, भारत के सभी न्यायालयों में होता है, बाध्यकारी होता है। और भारतीय संविधान द्वारा स्वतंत्र एवं एकीकृत न्यायपालिका का प्रावधान किया गया है। उच्चतम न्यायालय भारत में न्यायिक प्रणाली की सर्वोच्च संस्था है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 29 नंबर, किस अनुच्छेद के तहत भारत के प्रत्येक नागरिक को स्वास्थ्य का अधिकार दिया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 21 के तहत। अनुच्छेद 21 के अनुसार विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन पर व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता। और मेनका गांधी बनाम भारत संघ के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि अनुच्छेद 21 के तहत जीवन का अर्थ मानवीय गरिमा के साथ जीना तथा वे सभी पहलू जो जीवन का अर्थपूर्ण तथा जीने योग्य बनाता है उसे शामिल करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं तीस नंबर, धार्मिक ग्रंथ त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है? तो त्रिपिटक जो है वो बौद्ध धर्म से संबंधित है, ऑप्शन बी हो जाएगा। बौद्ध धर्म जो बौद्ध धर्म पाली भाषा में लिखित प्रमुख ग्रंथ है त्रिपिटक, और त्रिपिटक तीन भागों में विभाजित किया हुआ है, विनय पिटक, सूत पिटक और अभिधम्म पिटक। इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत के रामसर साइट राज्यों में कौन सा मेल सही नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Wadhawan Haryana. ये जो है सही नहीं है, बाकी सभी राम सभी को रामसर साइट में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी टू नंबर, स्वतंत्रता दिवस 2021 के अवसर पर किसे अशोक चक्र से सम्मानित किया गया? तो अशोक चक्र से राम सॉरी बाबू राम को सम्मानित किया गया है। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। तैंतीस नंबर क्वेश्चन, पोलैंड में आयोजित विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2021 में भारत ने आठ स्वर्ण पदक सहित कुल कितने पदक जीते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पंद्रह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 किस देश में आयोजित किया गया? तो ये किया गया है यूएई और ओमान में। तो आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप यूएई और ओमान में आयोजित किया गया है। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय का सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय का सचिव जो नियुक्त किया गया है अपूर्वी चंद्रा को। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। 35 नंबर क्वेश्चन है, कौन सा मगध शासक वैशाली की प्रसिद्ध नृत्यांगना आम्रपाली के प्यार में पड़ गया था? तो इसका जो इसमें जो आंसर दिया हुआ है उसके हिसाब से ऑप्शन सी है। इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है तो आप लोग इसे कमेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इसका सही आंसर क्या होना चाहिए। तो ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। वैसे कहीं कहीं बिंबिसार मिलता है और कहीं कहीं अजातशत्रु देखने को मिलता है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजन है तो आप लोग इसे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर, किसने मोहम्मद बिन तुगलक की पदवी धारण की और 1325 ईस्वी में दिल्ली का शासक बन गया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जूना खां जो है वो मोहम्मद बिन तुगलक की पदवी धारण की और 1325 ईस्वी में दिल्ली का शासक बन गया। और मोहम्मद बिन तुगलक दिल्ली सल्तनत का सबसे विद्वान एवं विवादास्पद शासक था। अगला क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर, हिटलर ने वर्साय की संधि को किस वर्ष अस्वीकार किया था? तो हिटलर ने वर्साय की संधि को 1935 में अस्वीकार किया था। कब? 1935 में। और वर्साय की संधि कब हुई थी? 18 जून 1919 को जर्मनी के साथ किया गया था। कब? 28 जून 28 जून 1919 को किसके साथ? जर्मनी के साथ। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 39 नंबर क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के समय निम्नांकित में से किसने अंग्रेजों किसने कांग्रेस रेडियो का प्रसारण किया था? तो कांग्रेस रेडियो का यानी गुप्त रूप से जो प्रसारण किया था, इसका सही आंसर है option number C, Usha Mehta. Usha Mehta ने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अपने सहयोगियों के साथ बॉम्बे में 14 अगस्त, कब? 14 अगस्त 1942 को, 14 अगस्त 1942 को खुफिया कांग्रेस रेडियो का प्रारंभ किया था, खुफिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। 40 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया? तो ये विक्रम साराभाई, इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम जो विक्रम साराभाई के द्वारा शुरू किया गया था। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि सूची एक से सूची दो का मिलान कीजिए और सही कूट का चयन कीजिए। तो इसका सही आंसर देखते हैं। सबसे पहले केशव चंद्र सेन, केशव चंद्र सेन जो थे वो ब्रह्म समाज की स्थापना किए थे और चार हो जाएगा। दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती आर्य समाज, सॉरी इधर थोड़ा सा वो हो गया, एक मिनट। केशव चंद्र, केशव चंद्र ब्रह्म समाज, दयानंद सरस्वती आर्य समाज, आत्मा रंग पांडुरंग ये थे प्रार्थना समाज से, और सैयद जो सैयद अहमद खान थे अलीगढ़ आंदोलन से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं 42 नंबर, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का पूर्ण स्वामित्व प्राप्त हुआ। तो ईस्ट इंडिया कंपनी को जो बंगाल का बंगाल का पूर्ण स्वामित्व प्राप्त हुआ था वो हुआ था सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। कब प्राप्त हुआ था? सत्रह सौ बहत्तर में। अगला क्वेश्चन है, ठोस से गैसीय माध्यम में जाते समय ध्वनि की चाल डैश होती है। तो जब कोई पदार्थ ठोस से गैसीय माध्यम में जाता है तो उसकी ध्वनि की चाल घट जाती है। क्या हो जाती है? घट जाती है। ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने नील दर्पण नामक नाटक की रचना की? तो नील दर्पण नील दर्पण दीनबंधु मित्र की रचना है। किसकी? नील दर्पण एक नाटक है जो दीनबंधु मित्र की रचना है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पैंतालीस नंबर, भारतीय नागरिक के मूल कर्तव्य। तो भारतीय नागरिक के मूल कर्तव्य जो है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। कब? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मूल कर्तव्य को जोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर, निम्नलिखित में से किसे विधि निर्माण की सामान्य प्रक्रिया द्वारा संशोधित किया जा सकता है? तो विधि निर्माण प्रक्रिया द्वारा जो संशोधित किया जा सकता है वो राज्य विधान परिषद की सम, की समाप्ति है। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। फोर्टी सेवन है कि भारत का संविधान अंगीकृत हुआ और अस्तित्व में आया। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को और 26 जनवरी 1950 में आया था। ठीक है, तो संविधान की प्रस्तावना बहुत लोगों को याद होगा, तो उनमें हम लास्ट में बोलते हैं आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, तो वही हमारा संविधान को अंगीकृत किया गया था। और आज तारीख भी कितना है? 26 नवंबर है। तो आज क्या है? संविधान दिवस है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 48 नंबर, महालनोबिस मॉडल का संबंध किस पंचवर्षीय योजना से जोड़ा गया? तो इसका सही आंसर है दूसरी पंचवर्षीय योजना। दूसरी पंचवर्षीय योजना महालनोबिस मॉडल का संबंध है। और पहली पंचवर्षीय योजना <coughs> जो आया था वो किस पे आधारित था, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में प्रथम बैंक कब स्थापित किया गया था? तो भारत में प्रथम बैंक 1770 ईस्वी में स्थापित किया गया था। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। और भारत का प्रथम बैंक हिंदुस्तान बैंक की स्थापना हुई थी 1770 में और अलेक्जेंडर एंड कंपनी के द्वारा हिंदुस्तान बैंक की स्थापना किया गया था। तो कौन सा बैंक? हिंदुस्तान बैंक। गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना के द्वारा दिया गया था? तो गरीबी उन्मूलन का नारा जो दिया गया था वो पंचम पंचवर्षीय योजना के द्वारा दिया गया था। और गरीबी उन्मूलन का नारा 1970 के दशक में दिया गया था। कब? 1970 के दशक में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित हुआ। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1986 में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को पारित किया गया था। और बाल श्रम संरक्षण अधिनियम भी 1986 में लाया गया था।
52 नंबर क्वेश्चन है, दुनिया की पहली साइटून पुस्तक के रूप में किसका विमोचन किया गया? तो बाय बाय कोरोना। और इसका जो वो किए थे, विमोचन किए थे कौन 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 किए थे? तो आनंदीबेन पटेल के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, नल कनेक्शन प्रदान करने में जल जीवन मिशन के तहत किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गोवा। यहाँ इसमें जो आंसर दिया हुआ तेलंगाना दिया हुआ जो गलत है, ठीक है, तो आप लोग इसे सही कर लेंगे। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नल कनेक्शन प्रदान करने में जल जीवन मिशन के तहत गोवा जो है वो प्रथम स्थान हासिल किया है। चौवन नंबर क्वेश्चन है, किस संस्थान द्वारा वैश्विक हैकथॉन पुरस्कार आयोजित किया गया है? तो इसे हैकथॉन पुरस्कार जो है वो दिया गया है नासा इंक्यूबेटर इनोवेशन प्रोग्राम के द्वारा। किसके द्वारा? नासा इंक्यूबेटर इनोवेशन प्रोग्राम के द्वारा दिया गया है। अगला क्वेश्चन 55 नंबर देखते हैं, किस राज्य ने ई वाहनों की खरीद पर 100% कर में छूट दी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Tamil Nadu. Tamil Nadu जो है ई राज्य ई वाहनों के <coughs> सॉरी खरीद पर 100% की छूट दी है। अब है मैथ्स का क्वेश्चन, तो इसका हम सिर्फ आंसर बताते हैं, आप लोग आंसर कर लेंगे। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 57 का आंसर हो जाएगा 57, 57 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और 58 का आंसर हो जाएगा, 58 का, 58 का आंसर हो जाएगा 37 बाई 990, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला 59 नंबर क्वेश्चन है, इसका सही आंसर हो जाएगा बी, ट्वेंटी रेशियो ट्वेंटी थ्री। आगे देखते हैं, 16 नंबर क्वेश्चन है, इसका 16 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 3 दिन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है इसका हम कि किस कंपनी ने अपने वल्नरेबिलिटी पुरस्कार कार्यक्रम की 10 साल के सालगिरह मनाने के लिए एक नया बग बाउंटिंग platform को लॉन्च किया है? तो बग बाउंटिंग platform जो लॉन्च किया है वो किसके द्वारा? गूगल के द्वारा किया गया है। गूगल का जो 10 साल पूर्ण गया वो सालगिरह मनाया, उसके अवसर पर इसे लॉन्च किया है गूगल ने। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। 62 नंबर क्वेश्चन है कि वित्तीय समावेश के आकलन हेतु आरबीआई ने किस इंडेक्स की शुरुआत की है? तो एफ वन इंडेक्स का शुरुआत किसने किया है? आरबीआई ने किया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 62 का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्र सरकार किस राज्य में जैव संसाधन एवं सतत केंद्र स्थापित करेगी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अरुणाचल प्रदेश में केंद्र सरकार जैव संसाधन एवं सतत विकास केंद्र को स्थापित करेगी।
सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन है, आज़ाद की शौर्य गाथा प्रदर्शनी जो हाल ही में आयोजित की गई थी किस शहीद के जीवन पर केंद्रित थी? तो आज़ाद और चंद्रशेखर आज़ाद, तो इसे रिलेट करेंगे। ऑप्शन डी हो जाएगा चंद्रशेखर आज़ाद की गाथा पर, ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। अगला 65 नंबर क्वेश्चन है, कृषि की शुरुआत संभवतः हुई थी। तो कृषि की शुरुआत हम लोग एंशिएंट में पढ़े भी हैं, सात हजार ईसा पूर्व के आसपास हुई थी। कब? सात हजार ईसा पूर्व के पास। कहाँ हुई थी? ये जो हुआ था प्राचीनतम प्रमाण मेहरगढ़ से मिला था कृषि का, और मेहरगढ़ से गेहूं जौ का प्रमाण मिला था। किसका? मेहरगढ़ से। और कोल्डीवा से चावल का प्रमाण मिला था। कब? चार हजार बीसी में लगभग। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस स्रोत के अनुसार यह कहा गया है कि अशोक ने श्रीनगर का नहर बनवाया? तो कल्हण की जो राजतरंगिणी है उसमें यह दिया गया है कि अशोक ने श्रीनगर शहर को बनाया था। ऑप्शन डी हो जाएगा सही answer. Sixty sixty seven number question है, अकबर के शासनकाल में विद्वानों के एक समूह ने महाभारत का संस्कृत से फारसी भाषा में अनुवाद किया। इस फारसी संस्करण को क्या कहते हैं? तो उसे रजनामा कहते हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा सही answer. Sixty eight number question है, गांधी ने अपना प्रथम असहयोग आंदोलन निलंबित किया था क्योंकि? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह एका यह एकाएक हिंसात्मक हो चुका था, इसीलिए गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को निलंबित किया था और 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुआ था। अगला क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हस्तांतरित हुआ था? तो 1931 में। कब हुआ था? 1931 में। 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था। सत्तर नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु जनित नहीं है? तो विषाणु जनित रोग जो नहीं है वो है तापेतिक। तापेतिक ऑप्शन बी, चेचक, इन्फ्लुएंजा, खसरा, ये सब जो है विषाणु जनित रोग है। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। 71 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? राज्यपाल विधानसभा को भंग नहीं कर सकता, राष्ट्रपति अपने कार्य के लिए किसी न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं होता, विधान परिषद के सभापति को मुख्यमंत्री नियुक्त करता है और केवल संसद ही उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटा सकती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो और चार सही है। सॉरी एक मिनट, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर, जिसमें दिया हुआ है दो और चार सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, विक्षेप बल यानी कि कोरियोलिस फोर्स जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, उत्पन्न होता है। तो कहीं कहीं हिंदी में भी कोरियोलिस बल आपको देखने को मिलेगा, इसलिए दोनों नाम याद कर लेंगे। विक्षेप बल या कोरियोलिस फोर्स उत्पन्न होता है तो ये जो है पृथ्वी के परिभ्रमण से होता है। किससे? पृथ्वी के परिभ्रमण से। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर।
भारत में कैम्ब्रियन पूर्व महाकल्प की चट्टानें अधिकांशतः पाई जाती है। तो ये जो पाई जाती है अरावली में, कैम्ब्रियन पूर्व महाकल्प चट्टानें अरावली में अधिकांशतः पाई जाने वाली चट्टान है। अगला क्वेश्चन है, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने वित्तीय वर्ष 2020-21 में 21 के लिए कितने प्रतिशत ब्याज दर की सिफारिश की है? तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए 8.8.5 प्रतिशत ब्याज दर की सिफारिश की है। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। आगे देखते हैं। 75 में है National Council for Applied Economy Research द्वारा जारी लैंड रिकॉर्ड सर्विसेज इंडेक्स के मध्य प्रदेश को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही आंसर है option number A, National Council for Applied Economic Research द्वारा जारी लैंड रिकॉर्ड सर्विसेज इंडेक्स में मध्य प्रदेश को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। 76 नंबर क्वेश्चन है, रामायण का इंसाइक्लोपीडिया किसके द्वारा बनाया गया? तो अयोध्या रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा रामायण का इंसाइक्लोपीडिया को बनाया गया है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। 77 नंबर क्वेश्चन है, a road map for entrepreneur पुस्तक के लेखक कौन है? तो जितेंद्र गुप्ता जो है a road map for entrepreneur पुस्तक के लेखक है जितेंद्र गुप्ता। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय असंप्रियता विरोधी संघ किस साल में स्थापित किया गया था? तो इसको इसको बोलते असंप्रियता का मतलब होता है भेदभाव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1932 में। कब किया गया था? 1932 में इसकी स्थापना की गई थी और 13 सितंबर 1933 को इसका नाम हरिजन सेवा संघ कर दिया गया था। मदन मोहन मालवीय इसकी अध्यक्षता किए थे और बम्बई में अखिल भारतीय असंप्रियता विरोधी संघ की स्थापना हुई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किन्हें अग्रिम कर के भुगतान से छूट प्राप्त है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वेतनभोगी लोग जिनके पास कारोबार, पेशे से लाभ और अभिलाभ की मद में कर देने योग्य कोई आय नहीं है, उन्हें अग्रिम कर भुगतान से छूट प्राप्त है। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है अस्सी नंबर, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असहयोग आंदोलन के संबंध में सही नहीं है? तो असहयोग आंदोलन मोहम्मद अली जिन्ना ने इस आंदोलन का समर्थन किया था, यह जो स्टेटमेंट है वो सही नहीं है। सितंबर 1920 में लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में कोलकाता में हुई प्रांतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की विशेष अधिवेशन में महात्मा गांधी की प्रेरणा से एक प्रस्ताव पारित कर असहयोग आंदोलन आरंभ करने का निर्णय लिया गया था। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, भारतीय दुर्भिक्षी संहिता अठारह का निर्माण निम्नलिखित में से किस आयोग द्वारा किया गया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, स्ट्रेटेजी आयोग के द्वारा।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय राज्यों पर अंग्रेजों प्रभुत्व स्थापित करने के लिए किसने प्रशासनिक में सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किया? तो इसका सही आंसर है option number A, Lord Wellesley ने भारतीय राज्यों अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए वेलेजली प्रशासन में सहायक संधि प्रणाली की सूत्रपात किया था। लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि से संबंधित है, ये याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है 83 नंबर कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन से परिभाषिक शब्द आयकर से संबंधित नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, करदाता पहचान संख्या। टी आई एन जो है, टी आई एन यह जो है परिभाषिक आयकर से नहीं है। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, उन्नीस पटना में 1913 में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सचिंद्रनाथ सन्याल ने पटना में 1913 में अनुशीलन समिति की शाखा की स्थापना की थी। किसने? सचिंद्रनाथ सन्याल ने। शिकागो विश्व धर्म पार्लियामेंटेड जिसमें विवेकानंद ने भाग लिया था, उसका आयोजन कब हुआ था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सितंबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो विश्व धर्म पार्लियामेंट जिसमें विवेकानंद ने भाग लिया था उसका आयोजन किया गया था सितंबर अठारह सौ तिरानवे में, सितंबर अठारह सौ तिरानवे में। अगला है, भूमध्य रेखा गुजरती है। भूमध्य रेखा कहाँ से गुजरती है? तो भूमध्य रेखा जो है वो केन्या से गुजरती है, बाकी वेनेजुएला, कोस्टारिका, कैमरून ये सबसे नहीं गुजरती है। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। रिंग ऑफ फायर संबंध किससे? रिंग ऑफ फायर का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर है option number C, option number C. Ring of fire का संबंध एक, दो और तीन से है, एक, दो और तीन। प्रशांत महासागर से, प्रशांत महासागर से रिंग ऑफ फायर का संबंध है ही। उसके बाद ज्वालामुखी और भूकंप, ये सबसे संबंध है किसका? रिंग ऑफ फायर का। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विषय धन विधेयक के उपबंध में सम्मिलित नहीं है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए जो है, जुर्माने का अर्थदंड से संबंधित उपबंध जो है ये धन विधेयक में उपबंध में नहीं है। 89 नंबर क्वेश्चन है, जब एक संपीड़न होने वाले तारे का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान का एक पॉइंट चार चार गुना से अधिक हो जाता है तो न्यूट्रॉन तारा में बदल जाता है, यह कौन सी सीमा कहलाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Chandrasekhar limit कहलाता है। जब एक संपीड़न होने वाले तारे का द्रव्यमान जो है वो 1.44 गुना से अधिक जब हो जाता है तो न्यूट्रॉन तारा में बदल जाता है, उस तब उसको क्या कहते हैं? चंद्रशेखर लिमिट कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, मुगल मनसबदारी व्यवस्था के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन की पहचान कीजिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक और तीन सही है, एक और तीन सही है। जात एवं सवार पद प्रदान किए जाते हैं और मनसबदार तीन वर्ग में होते हैं, ये सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर जी का मोक्ष स्थान कहाँ है? तो महावीर जी का निर्वाण मृत्यु यानी पावापुरी में हुआ था। कहाँ? पावापुरी में। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। आर्थिक आयोजन है, आर्थिक आयोजन किस सूची से संबंधित है ये पूछा जा रहा है। तो आर्थिक आयोजन का संबंध जो है वो समवर्ती सूची से है। किससे है? समवर्ती सूची से। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। इस तरह के संविधान के सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, लाहिड़ी आयोग जुड़ा है। लाहिड़ी आयोग जो है वो खाद्य तेल के संरचना के मूल्य से जुड़ा हुआ है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। 94 नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो यह जो है केवल अपने सदस्य देशों को ऋण प्रदान करता है। आईएमएफ जो है वो केवल अपने सदस्य देशों को ही मुद्रा ऋण प्रदान करता है। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। 95 नंबर क्वेश्चन है कि स्वदेशी का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम लाया गया था? तो सबसे पहले बनारस अधिवेशन में 1905 में लाया गया था, फिर उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतीस में उसे लाहौर अधिवेशन में भी लाया गया था। ठीक है, कब लाया गया था? लाहौर अधिवेशन में भी लाया गया था। एक मिनट। और स्वदेशी आंदोलन का जो प्रस्ताव, स्वदेश का जो प्रस्ताव है ये बनारस अधिवेशन उन्नीस सौ पाँच में किसके अध्यक्षता में? गोपाल कृष्ण की अध्यक्षता में लाया तो गया था, लेकिन इसको इसे पारित नहीं किया गया था। और स्वदेशी का प्रस्ताव कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन जब 1906 में हुआ था तो उसमें पारित किया गया था। ठीक है, तो ये भी याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय कोलकाता, मद्रास, बॉम्बे की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अठारह में विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। यह तीन विश्वविद्यालय का, कोलकाता, मद्रास और बॉम्बे में। 97 नंबर क्वेश्चन है, विश्व में सर्वप्रथम खनिज तेल आधुनिक तरह से कहाँ खुदाई की गई? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यूएसए में सबसे पहले खुदाई की गई थी। अगला क्वेश्चन है, दुग्ध की अग्रणी उत्पादकों का सही अवरोही क्रम क्या है? तो इसका सही आंसर है भारत, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका और रूस। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। ये जो है दूध के उत्पादक में सबसे आगे हैं। अगला है, उस पाल शासक का नाम बताइए जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय स्थापित किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, Dharmapala. Vikramshila विश्वविद्यालय की स्थापना पाल शासक धर्मपाल ने 770 से 880 में किया था। यह बिहार राज्य के ग्राम अचिंतक जिला भागलपुर में स्थित है। कहाँ है? भागलपुर में।
यह जो धर्मपाल था वो पाल वंश का संस्थापक, पाल वंश का संस्थापक कौन था? गोपाल था। और धर्मपाल जो था वो महान शासक था पाल वंश का। अगला क्वेश्चन जो लास्ट है हमारा, काली, काला पानी तथा लिम्पियाधुरा लिम्पियाधुरा नामक स्थान किन दो देशों के मध्य है? तो ये भारत और नेपाल के बीच। कहाँ? भारत और नेपाल के बीच। तो ये था हमारा सौ क्वेश्चन जो यहाँ पे समाप्त होता है। अगला सेट के साथ हम मिलते हैं आप लोगों के साथ, तो सेट नंबर हमारा नाइन होगा। तो तब तक के लिए धन्यवाद।